आपको Quesun दिया गया है, चेचक की टीके की खोज है, वो किस ने कीती, चेचक यानि इसी को क्या बोलते है, smallpox, फिन फिन फॉस्ज के द्वारा होता है, वाइरस के द्वारा और उस वाइरस का नाम है, वेरी ओला वाइरस वेरी ओला वाइरस स्मॉल पॉक्स किस वाइरस के कारण होता है वेरी ओला वाइरस के कारण होता है एक होता है चिकन पॉक्स चिकन पॉक्स के वाइरस का नाम है वेरी सेला जोस्टर वाइरस और स्मॉल पॉक्स के वाइरस का नाम है वेरी ओला वाइरस जो तो जचक रोग होता है उसके टिके की खोज है वो किसके द्वारा की गई थी अलेक्जेंडर फ्लेमिंग इन्होंने फश्ट एंटिबायोटिक की खोज की थी और उस एंटिबायोटिक का नाम क्या है पैनिसिलेन तो पैनिसिलेन की खोज है वो किसके द्वारा की गई थी अले 됩니다 ऑर्टिस्छ कितना होता है है इसमें जो नाहीं और सिंथेटिक औरॡ़िनिक अंपाउड है जो लेब में बनाया गए था organic compound यानि carbon वाला compound इसमें carbon है तो पहला synthetic organic compound कौन सा है यूरिया और इसको किसने बनाया था वहलर ने कि वहलर की द्वारा बनाय गया था और यूरिया इसको हम खेतों में खाद की रूप में का मिलेते थिसमें नाइट्रोजन का जो क्या बोलते हैं बायो गेस बायो गेस कैसे बनाते हैं उनको खड़ा खोद कर उसके अंदर डाल देते हैं और उपर से उसको कवर कर देते हैं ताकि उसमें ऑक्सिजन ना पहुंचे यानि बायो गेस जब बनाते हैं तो उसमें एवाई वे सब्सन होता है उसको उपर से कवर कर गेसब मिक्सर होता है और गेसय होती है और दूसरे नमर पर कारबन डाय ओक्साइट इसका आनसर होगा मिथेन को क्या का जाता है मार्स गेस भी कहते है और जो जुगाली करते है ना जानवर तो जब वो जुगाली करते है तो उनके माउट से कौन सी गेस रिलिज होती है मिथेन गेस ही वो निकलती है और इसके अलावा जो गाय भेंस बग रहे हैं वो ताजा गोबर करती है, तो उसमें भी सबसे ज़्यादा कॉन सी गेस होती है, मिथेन गेस होती है, और दलदली एरिया है, उसमें भी मिथेन गेस पाएजाती है, आपको मिथेन के लावा मार्स गेस है, वो भी ओप्सन में मिल सकता है, तो यह इतनी बात आपको ध्यान में चोकलेट स्वास्ते के लिए हानिकारक हो सकती है, क्योंकि उनमें निमनलिकित का अंस अधिक होता है, चोकलेट है, वो स्वास्ते के लिए हानिकारक होती है, इसलिए चोकलेट ज्यादा नहीं खाने चाहिए, क्योंकि ज्यादा चोकलेट खाने से आपके फेपड़े हैं, वो उनमें infection हो जाता है, तो कौन सा अंग प्रबावित होता है, ज़्यादा चोकलेट खाने से फेपड़े हैं, वो प्रबावित होते हैं, क्योंकि चोकलेट के अंदर क्या होती है, निकिल होती है, तो आपको पूछा जाए, ऐसे भी पूछ सकते हैं, कि चोकलेट के अंदर कौन सी धातू पाये जाती है तो निकल धातू पाये जाती है जितनी ज्यादा डार्ट चोकलेट होती है उसमें उतनी ही निकल की मातरा ज्यादा होती है तो इसलिए चोकलेट स्वास्ते के लिए हानेकारक होती है औंवान सीखी के पीटा की रूप में किसे जाना जाता है औनवान सीखी के पीटा है जो वनसा अनूगत्ट लक्षन वो एक पिड़ी से दूसरी पिड़ी जो जाने की परकिरिया Grüences on का जाता है विश्व में हरित करांती के पिता इसे का जाता है नॉर्मन बॉर्लो को का जाता है एमस स्वामी नातन इनको भारत में हरित करांती के जनक का जाता है भारत में हरित करांती के जनक MS Swaminathan और William Batson या W Batson इनके द्वारा Genetic सब्द है वो सबसे पहले दिया गया था तो Genetic सब्द है वो तो किनके द्वारा दिया गया था William Batson के द्वारा और अन्वानसी की Genetic के पिता किसे कहा जाता है Gregor John Mendel को जिन्नोंने मटर के पोदे पर प्रियोग किये थे रक्त का सूधी किस अंग में होता है रक्त का सूधी करण प्यूरिफिकेशन है वो किस अंग के द्वारा किया जाता है रिदे के द्वारा रक्त को पंप किया जाता है गुर्दा या किड्नी रक्त को छाने का कारी किसके द्वारा किया जाता है और फेपड हैं इनके द्वारा रक्त का purification या सुधी करन किया जाता है तो इसी आपका answer होगा Shona का Latin Names क्या है? Shona दातु उसका Latin Names क्या होगा? Argentum यादे अजी, Silver होता है, उसका Latin Names क्या होता है? Argentum, Natrium, Sodium Sodium का Latin Names Natrium, Pulbum, PB, Lead, किसी को क्या बोलते है? LED या Sisa तो LED या Sisa का Latin Names क्या है? Pulbum है और Aurum इसी को किसे लिखते हैं AU से तो AU यानि सोना सोने का Latin नाम क्या होता है औरम होता है तो D इसका answer होगा अमली बर्सा में जल का pH कितना होता है पिएच की आवधार्णा आपको क्या दे रखा है पिएच नाम तो pH की अवधाना किसकी द्वारा गिंदी की थी? सोरेंसर नामक वेग्यानिक में pH की अवधाना दी थी उन्होंने एक स्केल दी जिस पर 0 से 14 तक अंक दर्शायवे होते हैं उसको क्या बोलते हैं? pH स्केल बोलते हैं अगर 0 से 7 के बीज में अंक है इसका मतलब वो ख्षार ये pH है तो pH की अवधाना किसकी द्वारा दी गई थी? सोरेंसर नामक वेग्यानिक ने दी थी तो अमल ये वर्षा में जो जल का pH होता है वो कितना होता है? ये पुछा गया अमल ये वर्षा होती क्या है? कार खाने बग रहे हैं या कोई वहान वगर है उनसे जो गयसे निकलती है जैसे NO2, SO2 ये गयसे हैं वो निकल कर वाय मंडल में फेलती है तो वाय मंडल में जो नमी है उसे उस नमी से करिया करके ये गयसे किसका निर्मान करती है? एसिड का निर्मान करती है एसिड बनाती हैं जैसे H2SO4, Sulfuric Acid बना लिया, HNO3, Nitric Acid बना लिया तो जब वर्सा होती है तो ये एसिड हैं वो पर्तवी पर आ जाते हैं वर्सा जल के साथ तो इसी को क्या बोलते हैं कि अमल वर्सा हो गई यानि अमल की मातरा है वो ज़्यादा पर्तवी पर पहुंच रही है उसी को क्या बोलते हैं अमल वर्सा बोलते हैं और ये अमल वर्सा है ये फसल वग रहे हैं भवन वग रहे हैं इनके लिए हानेकारक होती है इनको नुकसान पहुंचाने का कारिय करती है सामानेत वर्षा का जल है उसकी pH का मान कितना होता है 5.6 होता है जब pH का मान 5.6 से कम हो जाता है तो उसको क्या बोलते है अमली वर्षा बोलते है तो आपका आंसर कौन सा होगा 5.6 से pH का मान कम हो जाता है तो उसको क्या बोला जाता है अमली वर्षा बोला जाता है